जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम जानेंगे जैसे कि बहुत ज़्यादा कंगाली आ रही है, घर में बरकत नहीं रह रही है या घर में पैसा हमारा नहीं टिकता है, क्या कारण हो रहा है, क्या हो सकता है इस कंगाली के पीछे का राज। तो आप अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की कृपा आपके ऊपर सदैव ही बनी रहे, क्योंकि इसमें आपका अधिकार है। और मेरी माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे और घर की हर कंगाली, हर दरिद्रता का नाश करे। अब क्या करना है, क्योंकि दरिद्रता किसी को भी पसंद नहीं है। दरिद्रता एक इस प्रकार का अभिशाप है जो कोई भी स्वीकार करना नहीं चाहता। अब इस अभिशाप से हमें किस प्रकार से छुटकारा पाना चाहिए, और अगर इस प्रकार का अभिशाप हमारे झोली में आ भी गया है तो भगवान गरीब पैदा जरूर करता है, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है। और ये भी इतिहास गवाह है कि गरीब आदमी ही अमीर बना है। जिसने अपने आप को बदलने की कोशिश करी है वो तरक्कियों को जरूर गया है और उसने अपनी सफलता को जरूर प्राप्त किया है। क्योंकि जो हमारा जीवन है, जो ये कर्म क्षेत्र है, ये परिश्रम मांगता है, तपस्या मांगता है, तप मांगता है। मान लीजिए अगर आपको मैं बता रहा हूं कि राजा जो शरद थे उनके साठ हजार पुत्र थे। कपिल मुनि के आश्रम में उन्होंने जो उन्हें श्राप मिला था और वो साठ हजार पुत्र जो थे एक मिनट के अंदर ढेरी में बदल गए। और भगीरथ, जब भगीरथ उस परिवार से उत्पन्न हुए और उन्होंने सबसे, क्या वो राज्य नहीं कर रहे थे, कर रहे थे, लेकिन उस खुशहाली से राज्य नहीं कर रहे थे कि पितरों के ऊपर दाग लगा हुआ है, कलंक लगा हुआ है। हमारे साठ हजार जो पितर हैं तकरीबन वो जो है अब एक किस्म की ऐसी प्रेत योनि में है कि जिनकी सदगति करवाना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। अगर वो तपस्या ना करते, तप ना करते, गंगा माँ को धरती पर अवतरित ना करते, पाप नाशिनी गंगा को ना अवतरित करते, तो शायद ही उनका संहार होता और वो पाप से मुक्त होते। तो उन्होंने तप किया, याचना की, पूजा करी, पाठ किया, तो जिसके कारण माता गंगा ने धरती पर आना स्वीकार किया। महादेव की भी उन्होंने तप किया, तो वो हारे नहीं, सफलता की सीढ़ी उन्होंने प्राप्त करी। इसी प्रकार से हमारे परिवार के ऊपर हमारे पितृजन, जो हमारे पितरों के द्वारा कोई भी न कोई कार्य से कोई ना कोई अभिशाप भी हो सकता है जो हमारे परिवार के ऊपर दरिद्रता का कारण है।
और उस अभिशाप को हम नहीं जानते, हम नहीं पहचानते, तो ऐसे अभिशाप से छुटकारा पाने के लिए हमें किस प्रकार का कार्य करना चाहिए। और दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि हम पीछे से तो बहुत अच्छे थे, लेकिन अचानक हमारी पीढ़ी में कुछ ऐसा कार्य हुआ, ऐसा कोई कांड हुआ जिसके कारण हम गिरते ही गिरते चले गए। ये आपके परिवार के ऊपर कोई ऐसा कार्य किया गया होता है या कोई स्तंभन क्रिया की गई होती है, उच्चाटन क्रिया की होती है, या आपके परिवार के ऊपर ऐसा करा कराई तंत्र विद्या की हुई होती है जिसके कारण आपके घर में दरिद्रता दिन प्रतिदिन छाती जा रही है। और ये भी बात आप सच्चाई जानते हो कि जब सुदामा के पास दरिद्रता थी, गरीबी थी, वासुदेव श्री कृष्ण, जो आपको पता है कि उनकी शरण में जाने के बाद वो आज वो सुदामा वो सुदामा नहीं रहा था, पल भर में उनकी लकीरें बदल गई थी। अगर उनके हाथों में कहीं गरीबी रेखा थी तो वो गरीबी रेखा एकदम अमीरी रेखा में कैसे बदल गई। प्रभु की शरण में जाने से हमारा उद्धार हो सकता है, हमारे ऊपर गरीबी जो है कोसों दूर भाग सकती है। इसी प्रकार से आपने करना क्या है मैं आपको बता रहा हूं। आपने सिर्फ हाँ, शंकर भगवान पर चौमुखी तिल के तेल का दीपक लगाना है। सावन सावन चौमुखी तिल के तेल का दीपक और शहद, और आपने शहद और उसके अंदर आपने थोड़ा सा कच्चा दूध, शहद के अंदर कच्चा दूध का आपने अभिषेक अभिषेक करना है शंकर भगवान पर, और उसके श्री चरणों में लेकर जब नीचे से आप जलहरी से लेकर अपने पान करना है और अपनी मांग में लगाना है।
शंकर भगवान। जले।
अगर कोई लेडीज है, अगर कोई व्यक्ति है, वो पान ही करेगा, समझ गए। तो आपने और वो चौमुखा दीपक लगाकर महादेव और माता पार्वती से इस प्रकार की प्रार्थना करनी है कि हे जगत जननी माँ, आप तो अन्नपूर्णा का भंडार हो, आप तो जगत के पालनहार हो, आप ही वैष्णो हो, आप ही दुर्गा हो। क्योंकि आपको पता है कि माँ वैष्णो जो है वो महालक्ष्मी, महाकाली और उसके बाद माँ सरस्वती के तीनों के जोड़ से ही माँ वैष्णो बनती है और वही दुर्गा है, वही संहार करती है। और उसी प्रकार से आप इस चीज को ये भी देखिए कि ये कोई जो समय है, एक सब एक शक्ति का समय नहीं है, दो शक्तियों के मिलन का समय है। इससे और जब किसी का विवाह होता है तो उत्साह जब हमारे परिवार में भी होता है, हमारे घर में भी होता है, तो ऐसा कहाँ नहीं मान सकते कि कौन सी देवी शक्ति जो है वो प्रसन्न नहीं होगी सभी, क्योंकि माता जो काली है और माँ जो दुर्गा है, ये एक ही शक्ति है। यहाँ तंत्र भी है, अघोर भी है, चंडी भी है, मसानी भी है, और हर प्रकार की शक्तियां प्रसन्न होती हैं। अगर हमारे परिवार के ऊपर कोई यक्ष, गंधर्व या किसी भी प्रकार का कोई अभिशापित परिवार है, या कोई परिवार ने हम हमें नहीं जानते, हम नहीं जानते कि हमारे परिवार के ऊपर किस प्रकार का अभिशाप लगा है, तो लेकिन उस अभिशाप से बचने के लिए आपने ये चौमुखा दीपक लगाने के बाद रोज डेली 11 माला ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र की करनी है। पंचाक्षर मंत्र को आप छोटा मत समझना, पंचाक्षर मंत्र के अंदर अपार शक्ति है, अपार कृपा है। जब आप इस मंत्र का जाप करने लग जाओगे, और जाप करने में खुली माला से नहीं करना, रुद्राक्ष की माला से करना है और गौमुखी के अंदर ही करना है, आपको स्वयं पता लगेगा कि आप जब धीरे धीरे आपके हाथों की लकीरें बदलती जाएंगी। प्रभु की शरण में जाने से शरणागत की लाज रखते हैं बाबा। और आप जब बाबा की शरण में जाओगे, शंकर भगवान की शरण में जाओगे और माँ लक्ष्मी का भी ध्यान करोगे, श्री विष्णु का भी ध्यान करोगे, क्योंकि आपको पता है कि अन्नपूर्णा है और शंकर के आ, शिव जो है, अगर ई की मात्रा अलग कर दी जाए तो शव की वैल्यू नहीं है, और जब ई की मात्रा साथ लगती है तभी शिव बनता है। और इसी प्रकार से नारायण और लक्ष्मी भी एक ही हैं, अलग नहीं है, सब शिव से ही उत्पन्न है। और उस दिन अगर आप इस प्रकार की पूजा याचना करोगे, यकीन मानिए इस पूजा याचना को आप बंद मत करना। बस ये बात नोट कर लेना, गरीब भगवान पैदा जरूर करता है और भूखा कभी हमें सुआता नहीं है। कहीं ना कहीं से अन्न जरूर प्राप्त होता है। परिश्रम जो अब हम किसी भी कार्य में करते हैं, जब प्रभु की भक्ति में करते हैं या याचना में करते हैं, वो एक दिन आकर वो कर्म रूप में हमें जरूर प्राप्त होती है। और जिस प्रकार से मान लीजिए अगर किसी ना किसी का अभिशाप भी लगा हो, तंत्र विद्या भी करी हुई हो, तो महादेव का एक नाम और भी है जिनका नाम भूतनाथ है। भूतों के नाथ हैं जितने भी, और मसाणी और या कितनी भी विद्याएं, माँ काली की शक्तियां या दस महाविद्याओं की शक्तियां, सब माँ गौरी से ही प्रकट हुई हैं। तो आपको पता है कि ये शक्तिशाली समय जो है, इसका बहुमूल्य आपको उठाना पड़ेगा। बहुमूल्य लाभ आप जब प्राप्त करोगे, वो उन्हीं का अधिकार है, वो आपको कब दे रहे हैं और किस रूप में दे रहे हैं। कई बारी एक पीढ़ी का बलिदान अगली पीढ़ियों को उतार देता है। मान लीजिए अगर हमारे घर में गरीबी है, हमारे घर के अंदर किसी भी प्रकार की कंगाली आ चुकी है, लेकिन याद रखना कंगाली आ गई है, लेकिन ये हमने हमारे ऊपर छाई नहीं है। अपने ऊपर हैवी मत होने दो। भगवान की पूजा याचना में कोई धन की आवश्यकता नहीं है, उस पूजा याचना में सिर्फ भाव की आवश्यकता है। जितने भाव से, अपने तप से, जितने शरीर को आप तपाओगे उतना ही निखरते जाओगे। और फिर देखना आप स्वयं कहोगे कि ये जो कार्य आपने बताया है ये हंड्रेड परसेंट हमें शूट हुआ है। क्यों क्यों नहीं होगा? क्या महादेव पर आप कोई जो जो चौमुखा दीपक लगाओगे, क्या महादेव को वो प्रसन्न नहीं होंगे? होगा। क्या आप जब जब जल का उसका अभिषेक करोगे, आप जब शहद का, क्या वो प्रसन्न नहीं होंगे? होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्यों नहीं होंगे? एक काम और करना, सिर्फ दो गुलाब के फूल, एक महादेव पर, एक माँ गौरी पर, ये भी आपने करना है। यह यकीन मानिए कंटिन्यू करते जाइए और फिर देखिए क्या होगा, आपकी लकीरें बदल जाएंगी, घर से कंगाली कोसों दूर भागेगी, करा कराई दूर भागेगी, पितृ समस्या होगी उसको भी बा-, बाबा जो है भव से पार तार देंगे, क्योंकि महागंगा भी उनके सिर पर विराजमान है।
निखर जाएगी ज़िंदगी।
तो बोलिए जय माता की, जय श्री राम, जय श्री बालाजी।